तो दोस्तों, आज जिस मूवी को हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं उसका नाम है इजी ए। और दोस्तों, इस मूवी में देखोगे आप कुछ ऐसे लोगों को जिनकी नज़रों में अगर आप टपाटप करवा चुके हो तो भाई साहब आप कतई सेलिब्रिटी की तरह ट्रीट किया जाते हो। और यहीं पर एक लड़की अपनी पॉपुलैरिटी बढ़ाने के लिए लोगों से पैसे ले लेकर ज़बरदस्ती उनके साथ टपाटप करती है ताकि उसे पैसे भी मिले और वो पॉपुलर भी हो जाए। तो ये सब वो कैसे कब कहाँ की और किस किस के साथ करवाती है, ये सब आप आज की इस मूवी में देखने वाले हो। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए हम एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। पर उससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो आप उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, और यदि आप स्लैशर कंटेंट में भी इंटरेस्टेड हो तो हमारे नए वाले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोनों का ही लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो मूवी स्टार्ट होती है और हम देखते हैं दो लड़कियों को जो आपस में बात कर रही थी। दोस्तों, इसमें से मूवी की मेन कैरेक्टर है ऑलिव। यहाँ पर ऑलिव की फ्रेंड उससे कहती है कि चलो इस वीकेंड हम लोग पार्टी में चलते हैं, पर यहाँ पर ऑलिव उससे ना जाने का बहाना बनाने के लिए उससे ये कह देती है कि मुझे इस वीकेंड अपने बॉयफ्रेंड के साथ जाना है। हालांकि उसका कोई बॉयफ्रेंड है नहीं, पर उसके पास कोई बहाना नहीं था, इसलिए वो ये बहाना चिपका देती है। खैर वीकेंड तो बीत जाता है, पर वीकेंड के बाद जब वो दोनों वापस मिलते हैं तो उसकी फ्रेंड ने उससे पूछा कि तुम इस वीकेंड अपने बॉयफ्रेंड के साथ थी तो तुम लोग आखिर क्या कर रहे थे। ऑलिव के पास कुछ भी बताने वाला था ही नहीं, तो वो इससे कहती है कि इस वीकेंड उसने अपनी एफडी तोड़वा ली है। उसकी फ्रेंड ये सुन करके बहुत खुश होती है, पर पास में ही खड़ी एक लड़की जो कि ऑलिव से बहुत ज्यादा जलन रखती थी वो भी इस बात को सुन लेती है, जिसके बाद वो ये खबर पूरे कॉलेज में फैला देती है। और कतई दीदी के एफर्ट्स तो देखो, वो पेपर्स बनवा करके पूरे कॉलेज में बंटवाती हैं। खैर इसके बाद ये खबर पूरे कॉलेज में आग की तरह फैल जाती है और इस खबर को वहीं का एक बंदा ब्रैंडन सुनता है। और दोस्तों, ब्रैंडन के बारे में एक बात और जान लो कि ये बंदा मीठी खीर है। तो जब ब्रैंडन को पता चला कि ऑलिव के बारे में ये खबर फैल रही है तो उसे इस बात पर बिल्कुल भी बिलीव नहीं होता, क्योंकि वो ऑलिव का बहुत समय से फ्रेंड है और वो जानता है कि ऑलिव का कोई भी बॉयफ्रेंड नहीं है। तो वो उसके पास जाता है और उससे कहता है, मुझे पता है कि तुम्हारा कोई भी बॉयफ्रेंड नहीं है, पर ये जो खबर फैल रही है इससे तुम्हारी बहुत बदनामी होगी, तुम चाहो तो हम दोनों एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। ऑलिव पूछती है कि ठीक है, पर कैसे करेंगे ये बताओ। जिस पर ब्रैंडन ने कहा कि तुम जानती होगी मैं मीठी खीर हूँ, इस वजह से सभी लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं और इस समय चारों तरफ ये अफवाह भी फैल रही है कि तुम किसी के साथ टपाटप करवा कर आई हो। ऐसे में अगर तुम बोल दो कि हम दोनों ने साथ में टपाटप किया है, एक तरह से जो मेरी मीठी खीर होने वाली बात है वो झूठी हो जाएगी और दूसरी तरफ तुम्हारा एक बॉयफ्रेंड भी बन जाएगा, जिसके बाद लोग तुम्हारा मजाक उड़ाना बंद कर देंगे। यहाँ पर दोनों को ही एक दूसरे की जरूरत थी, तो ये दोनों डील एक्सेप्ट कर लेते हैं और ऑलिव पूरे कॉलेज के सामने ये एडमिट कर लेती है कि ब्रैंडन ही उसका बॉयफ्रेंड है और उसने ही सुरंग की खुदाई की है। स्टार्टिंग में तो लोगों को बिलीव नहीं हो रहा था, पर जब ऑलिव अपने मुंह से बात एक्सेप्ट कर रही है तो वो लोग भी उसकी मीठी खीर वाली बात को झुटला देते हैं। और इसके बाद वो इस चीज का प्रूफ देने के लिए एक दिन जब पार्टी में गए हुए थे तो वो लोग पार्टी से अलग हट करके एक रूम में चले जाते हैं। सभी लोगों की नजर इन दोनों पर ही थी, क्योंकि इस समय ये लोग कॉलेज के सेलिब्रिटी जो हैं, तो ये लोग जब रूम में जाते हैं अंदर जाकर के ये लोग वैसी ही आवाजें निकालने लगते हैं जैसी तुम्हें सुनना पसंद है। तो जब बाहर खड़े लोग उनकी इन आवाजों को नोटिस करते हैं तो वो सोचते हैं कि ये लोग एक बार फिर से पेलम पाली कर रहे हैं। जिसके बाद भाई साहब जो एक दो लोग बचे भी थे वो भी मान जाते हैं कि ये लोग सच में सुरंग की खुदाई करते हैं। और अब ये बन चुके हैं कॉलेज के सस्ते सूरज पांचोली, जब ये रूम से बाहर निकले तो एक तरफ मीठी खीर की तरफ सभी बंदे टूट पड़ते हैं कि भाई तूने तो कहर ढा दिया। दूसरी तरफ ऑलिव के भी कई सारे दीवाने हो जाते हैं जो उसके साथ पेलन कार्यक्रम करना चाहते हैं। और बस इतना ही नहीं, इसके बाद कई सारे बंदे उसके पास आते हैं जो पैसे दे करके उससे ये बुलवाना चाहते हैं कि ऑलिव ये एक्सेप्ट कर ले कि उसने उनके साथ पेलन कार्यक्रम किया है। ऑलिव भी इस बात को मान जाती है और वो कई सारे बंदों से पैसे लेकर के ये बात एडमिट कर लेती है, जिसके बाद वो बंदे भी पॉपुलर हो रहे हैं और इधर ऑलिव भी पॉपुलर हो रही है कि इन्होंने इतने बंदों के साथ पेलन कार्यक्रम किया है। मतलब कतई हद करें हैं ये लोग। अब जब खबर इतनी तेजी से फैल रही है तो ज्यादा देर नहीं लगती टीचर्स को पता लगने। तो उनमें से ही एक टीचर को जब पता चला तो वो ऑलिव को अपने पास बुलाते हैं, पर ऑलिव यहाँ पर उन्हें सब कुछ सच सच बता देती है। ऑलिव की ऐसी मजबूरी, अब ये मजबूरी तो है नहीं, परंतु टीचर उसे ऐसा मजबूरी समझते हैं तो उसकी ये मजबूरी समझ करके उसे ए ग्रेड दे देते हैं। पर भाई साहब प्रसिद्धि का सिलसिला अभी यहीं तक नहीं रुकने वाला था। इसी बीच हमें एक बंदा दिखाई देता है। दोस्तों इसका नाम मीका है और इसने स्कूल की ही एक टीचर को सेट कर रखा था और उसके साथ ये अक्सर सुरंग की खुदाई किया करता था। पर इस चलते कुछ लापरवाही की वजह से इसे वो वाली बीमारी हो गई है। अब बीमारी तो मिल गई है, डॉक्टर ने उसके पेरेंट्स को भी बता दिया है, परंतु ये बीमारी दी किसने उसका नाम मीका अभी नहीं बता रहा। पर उसके पेरेंट्स उससे बार बार पूछ रहे हैं, लेकिन वो अपनी टीचर का नाम ले तो ले कैसे। दूसरी तरफ हम देखते हैं वो टीचर को, जिन्हें भी अब ऑलिव के बारे में पता है, तो वो ऑलिव के पास जाकर कहती है कि प्लीज यार तुम उस बीमारी को अपने नाम पर एक्सेप्ट कर लो। अब भाई साहब ऑलिव थोड़ी सी भोली टाइप की भी है तो वो टीचर की बातों में आ जाती है, जिसके बाद वो उस बीमारी के लिए अपना नाम दे देती है ताकि टीचर की जॉब ना चली जाए। पर तभी हमें पता चलता है कि मीका ने टीचर के साथ तो बस पेलन कार्यक्रम ही किया था, उसकी एक्चुअल गर्लफ्रेंड तो वही लड़की है जिसने ऑलिव के बारे में ये अफवाह फैलाई थी। वो जब ऑलिव का नाम सुनती है तो उसके पास गुस्से से आती है और उसे थप्पड़ी थप्पड़ सुझा देती है। अब भाई साहब इतने में तो हमारे खुद के घर वाले भी हमें घर से भगा दे, परंतु यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि कॉलेज के लोग उसे और भी ज्यादा अप्रिशिएट कर रहे हैं, उसे अपना आइडल मान रहे हैं। और न सिर्फ इतना ही, उसकी जो खुद की बेस्ट फ्रेंड थी वो अब उससे जेलेसी रखने लगी है, क्योंकि ऑलिव ने उसकी बेस्ट फ्रेंड से ज्यादा पॉपुलैरिटी हासिल कर ली है। पर यहाँ पर ऑलिव को समझ आ रहा है कि ये चीज बिल्कुल भी पॉजिटिव नहीं है, ये उसे एक दिन बहुत बड़ी प्रॉब्लम दे सकती है। इसलिए वो अपने पेरेंट्स को इस बात को एडमिट करती है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, ये बस अफवाहें हैं जो मेरे लिए फैलाई जा रही हैं। और उसके पेरेंट्स भी बहुत अच्छे थे, वो उसकी बात को समझते हैं और उससे कहते हैं कि हाँ मुझे तुम पर बिलीव है कि तुम ऐसा कभी भी नहीं करोगी। अब यहाँ से उसे पेरेंट्स का थोड़ा सपोर्ट मिलता है और इसी बीच उसे मिलता है टेड। दोस्तों इसके बारे में मैं बताना भूल गया था, ये ऑलिव का क्रश है। तो एक दिन ऑलिव जब एक बंदे से मिलकर वापस आ रही थी तो रास्ते में उसे टेड मिलता है। टेड भी उसकी बात को समझता है और उसे काफी मोटिवेट करता है कि ये सब कुछ बस अफवाह है, इस बात को मैं मानता हूँ। अब ऑलिव का भी थोड़ा कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है और वो डिसाइड करती है कि कॉलेज में सभी लोगों को ये बात बता देगी कि उसने ऐसा कभी भी कुछ नहीं किया है, ये सब बस एक र्यूमर्स थे जिन्हें फैलाया गया था। जिसके बाद एक दिन वो कॉलेज में अनाउंस करती है कि अगर आप में से किसी को भी मेरी और मेरे बॉयफ्रेंड की टपाटप वाली लाइव वीडियो देखनी हो तो आज रात को मेरा लाइव जरूर देखिएगा। मैं आज रात को अपने बॉयफ्रेंड के साथ लाइव ही टपाटप करने वाली हूँ। सभी लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं और रात को उसके लाइव पर सभी लोग आ भी जाते हैं। यहाँ पर ऑलिव अपनी सारी बात बताती है जो कुछ उसके साथ हुआ है और इस बात को भी एडमिट करती है कि उसने कभी भी ऐसा कुछ नहीं किया। और हम देखते हैं कि लोग भी उसकी बात को समझ रहे हैं और लोगों को उस पर बिलीव हो गया है। जिसके बाद मूवी की हैप्पी एंडिंग तब होती है जब ऑलिव से मिलने के लिए उसका क्रश टेड आता है। ऑलिव यहाँ पर उसे किस करती है और उसे अपने प्यार का इजहार करती है। टेड भी उसे एक्सेप्ट कर लेता है। जिसके बाद ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। दोस्तों मूवी अगर आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। ऐसी ही और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग टपाटप वाली movies देखने के लिए हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आप स्लैशर कंटेंट में इंटरेस्टेड हो तो हमारे नए वाले चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें। लिंक सभी का नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मुझसे बात वगैरह करना चाहते हो या मेरा थोपड़ा देखना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हो। उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you, bye bye, signing off.